भाई इक्कीस दिनों के लिए how it's possible? पागल है क्या? ऐसा कैसा lockdown? सुनो, ये भयावह, दर्ददायक, सोचने पे मजबूर कर देने वाला परंतु बेहद ही गंभीर वक्त है। मानव जीवन को तबाह कर देने वाला आघात है ये महामारी। इस वक्त खुद के साथ साथ हम पे हमारे अपनों की भी जिम्मेदारी है। हमारे मेंटल हेल्थ के साथ साथ हम पे अपने आप को पूर्णतः संभाल कर पैनिक होने के बजाय पूरे साहस के साथ सही दिशा में कदम बढ़ाने की आवश्यकता है। corona महामारी से इटली जैसे विकसित, संपूर्ण सुविधाओं से भरपूर और कम जनसंख्या वाले देश में आज डेड बॉडीज को दफनाने का जगह कम पड़ गया है। उनके हॉस्पिटल्स में बेड्स की संख्या कम हो गई है और लगभग सारा विश्व lockdown हो चुका है और इस महामारी से कोई भी अछूता नहीं है। ऐसे में इक्कीस दिनों तक संपूर्ण राष्ट्र को घरों में रखने का निर्णय लेना कहीं ना कहीं सरकार द्वारा बहुत ही साहसपूर्ण और भावुक कदम है। और विश्व की आर्थिक स्थिति का क्या? दुनिया की सारी कंपनीज अपने एम्प्लॉयज़ को निकालेंगी और ना जाने क्या क्या होगा। ये बेहद ही नाजुक पल होंगे जो कुछ महीनों में संभल जाएंगे, लेकिन जान है तो जहान है। अपनों के साथ साथ दुनिया को प्यार और इंसानियत को बचा के रखना होगा हमें। ये इक्कीस दिन के लिए हमें न्यू टाइम टेबल बनाना होगा, नई चीज़ें सीखनी होगी, मानवता के साथ साथ अपने जीवन को एक नई शुरुआत और नई ऊंचाइयों पर लेके जाना होगा। अरे हाँ बिल्कुल, जनता curfew के दिन देश की एकता और अखंडता को देख मैं भी भावुक हो गया था, है ना? बिल्कुल, आज संपूर्ण विश्व बेहद ही नाजुक और भयावह स्थिति से गुजर रहा है और भारत भी इससे अछूता नहीं है। हमें तसल्ली रखनी होगी और मानव जीवन को बचाने का भरपूर प्रयास करना होगा और साथ ही साथ हमारे जो भी उत्तरदायित्व बन पड़ते हैं, जैसे घरों में रहना, अपनों की देखभाल करना, पूरी लगन के साथ हमें हर वो काम करना होगा जो हमें इस वक्त करना चाहिए। मैं भी आपकी तरह सहमा हुआ हूँ, डरा हुआ हूँ, चिंतित हूँ, पर खुद को संभालने का जज्बा हमें दिखाना होगा इस वक्त। अच्छा, और खाने पीने और रोजमर्रा की संसाधनों का क्या? सरकारें भरोसा दिला रही है हमें, कोई और चारा भी तो नहीं है ना हमारे पास। और सोचने वाली बात है, गाय भैंसे दूध देना तो नहीं बंद कर देंगी ना? दुकानों पे राशन खत्म जरूर हो सकता है, पर सरकार के पास खत्म होना इतना जल्दी मुमकिन नहीं है। सिर्फ और सिर्फ जमाखोरी इस संकट में डाल सकती है हमें। ऐसे में अगर आपको कोई दुगुने चौगुने मूल्य पे वस्तुएं बेच रहा है तो आप तुरंत उसकी कंप्लेन पुलिस को करें। आसपास किसी नुक्कड़ पे कोई ना कोई पुलिस वाला आपको देखने के लिए मिल जाएगा। खैर, मुझे लगता है कि सारे प्रश्नों का उत्तर मैंने तुम्हें दे दिया है, है ना? jai hind, जय भारत, jai hind, जय भारत, jai hind, जय भारत।